Hi everyone, I am back और इस बार मैं एक ऐसा उत्तर लेके आई हूँ, ऐसे प्रश्न का उत्तर जो मुझे बार बार पूछा जाता है, और वो है कि आप अपने स्किन के लिए क्या करती हैं। इसी प्रश्न का उत्तर लेकर अब मैं ये वीडियो बना रही हूँ। You know, जब स्किन के बारे में बात करते हैं तो उसको दो भाग में विभागा जा सकता है, दो भाग होते हैं उसके, एक है इंटरनल और एक है एक्सटर्नल। इंटरनल मतलब आप अपने शरीर के अंदर आप क्या खाते हैं, आप क्या पीते हैं, आप कैसे रहते हैं, उससे बहुत असर होता है स्किन पे। और सेकंड है कि आप एप्लीकेशंस क्या करते हैं अपने स्किन को टू मेक it glow या टू मेक it better या soft if you have a dry skin, make it look softer, if you have a oily skin to make it look better, क्योंकि ऑयली स्किन के भी बहुत इश्यूज होते हैं। तो let's start with the internal. Internal में क्या होता है कि हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी, I think it's very important to drink lots of water every day, at least eight glasses of water. एक दिन में आठ ग्लास पानी पीना चाहिए। सेकेंडली, आप क्या खाते हैं वो भी इंपॉर्टेंट है, जैसे अवॉइड ऑयली स्टफ, अगर आपकी ऑयली स्किन है तो ऑयल बहुत कम कर दीजिए अपने डाइट में से। अवॉइड शुगर, ज़्यादा शुगरी चीज़ें मत खाइए, मीठा मीठा ऑल the time, क्योंकि वो मुहासों के लिए अच्छा नहीं होता। वेजिटेबल्स खाइए, फ्रूट्स खाइए। Instead of just drinking juice, एक संतरा खा लीजिए उस, क्योंकि जब जूस पीते हैं आप तो आपको बहुत सारा शुगर भी मिलता है उस फ्रूट का, लेकिन आप जब एक फ्रूट खाते हैं तो आप जल्दी फुल हो जाते हैं, क्योंकि उसमें फाइबर भी होता है और बहुत सी अच्छी अच्छी चीज़ें भी होती है जो आपके बॉडी को नेसेसरी होती है। तो instead of fruit juices go for fruits. फिर मैं कहूँगी कि स्लीप वेक साइकिल जो है, आज की इतनी बिजी ज़िंदगी होती है हमारी, हम किस टाइम पे सोते हैं, किस टाइम पे उठते हैं, उसका काम की वजह से you know everything gets delayed. तो मेक श्योर कि एटलीस्ट आपको सात घंटे, छः से सात घंटे अच्छी नींद मिले। अब ज़िंदगी में स्ट्रेस भी बहुत होता है, वो भी चेहरे पे दिख सकता है, तो उसके लिए आप रिलैक्सेशन कर सकते हैं, आप मेडिटेशन कर सकते हैं। जैसे आप सोने जब जाते हैं तो बेड पे पड़े पड़े think of all the good things, try to relax your body, try to relax all your facial muscles. Just आप ऐसे सोचिए कि मैं कल सुबह उठूंगी तो मैं और कॉन्फिडेंट महसूस करूंगी, मैं और अच्छी लगूंगी, मैं हर निर्णय जल्दी से ले लूंगी, I am going to be so good, I am going to relax now. ऐसे खुद से जब बातें करते हैं तो अपने आप नींद भी आ जाती है और बहुत इफेक्टिव होता है। आप ट्राई कीजिए एक बार। ये हो गया स्ट्रेस के लिए। अब हम बात करेंगे एक्सरसाइज के बारे में, क्योंकि वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो आपके फुल बॉडी को जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो बढ़ता है, आपके फेस तक भी ब्लड जाता है and it's very good for you. एक ग्लोइंग स्किन के लिए बहुत अच्छा है कि अच्छा ब्लड सर्कुलेशन हो। तो ये सब हुई इंटरनल बातें। अब हम बात करेंगे एक्सटर्नल की। एक्सटर्नल बातें क्या हैं कि आप स्किन को क्या लगाते हैं, क्या करते हैं। सो I think इसमें दो तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। एक है कि जब आप एवरी डे रात को सोते हैं तो अपने फेस पे बिल्कुल भी मेकअप नहीं रहने देना। You should sleep with a clean face. So every night you have to wash all the makeup off your face, क्योंकि दिन भर में जो डर्ट होती है, ग्राइम, डस्ट, वो सब स्किन पे बैठता है आपके मेकअप के साथ और वो आपके पोर्स को ब्लॉक कर देता है, तो आपको बैड स्किन आएगी उसके नेक्स्ट दिन। तो वो अवॉइड करने के लिए you should always wash your face properly. और उसके लिए बहुत अच्छे अच्छे आजकल सोप्स हैं, जैसे ड्राई स्किन के लिए अलग है, ऑयली स्किन के लिए अलग हैं, तो you can choose from one of those. और ट्राई कीजिए कि ऐसा सोप हो जिसमें स्ट्रॉन्ग कुछ ना हो, very soft and nice soap. उसके बाद आप टोनर यूज़ कर सकते हैं, जैसे rose water is a very very good toner. तो आपने जब फेस को वॉश किया, उसके बाद आप एक कॉटन इस पर रोज़ वाटर लेके आप उससे फेस क्लीन कर सकते हैं, टोन कर सकते हैं। टोनर्स में आप ये देखिए कि अल्कोहल ना हो, क्योंकि that's not very good for the skin. So without alcohol toner, rose water is the best toner. उसके अलावा भी बहुत सारे टोनर्स हैं, आप कोई भी यूज़ कर सकते। उसके बाद I would say मैं सबसे ज़्यादा बिलीव करती हूँ जिस चीज़ में, वो है vitamin C. Vitamin C is an antioxidant. आपके जो छोटे छोटे ब्लेमिशेस होते हैं फेस के, वो फेड कर देता है, आपको स्किन के लिए एक ऐसा ग्लो आता है आप विटामिन सी यूज़ करते हैं तभी। तो वो रात को आप विटामिन सी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मॉइस्चराइजर लगा सकते हैं। अब मॉइस्चराइजर क्यों? क्यों जो आपने वॉश किया है, थोड़े से जो ऑयल्स हैं आपके निकल गए हैं स्किन के, तो you want to replenish that. जब आपकी स्किन ऑयली हो तो आप वाटर बेस्ड मॉइस्चराइजर लाइए, और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो जो हेवियर क्रीम्स होते हैं वो आप यूज कर सकते हैं। कैसे यूज करेंगे आप? तो सर्कुलर मोशन में, ज्यादा प्रेशर नहीं देना, बिल्कुल ऐसे सॉफ्ट मसाजिंग टेक्निक जो ऊपर की तरफ जाए, ऐसे मसाज करें। ऐसे क्या होता है कि हमेशा हम हमारे फेस पे ही कॉन्सेंट्रेट करते हैं और बाकी नेक और हैंड्स भूल जाते हैं हम। तो after you have applied everything, neck पे यूं सेम चीज़ें आप नेक पे अप्लाई कीजिए, जैसे जो भी कुछ आप फेस पे यूज़ करते हैं वो नेक पे यूज़ कीजिए, यूं ऐसे अपवर्ड मोशन में। और अपने हाथ ना भूलिएगा, तो हाथ को जितना रिमाइंडर बच जाता है वो हाथ को लगा दे। ये तो रात का हुआ, आप सो गए। उसके बाद सुबह उठ के, क्योंकि आपके फेस पे विटामिन सी है, आप उसे वॉश कर दीजिए। एक चीज़ है, जब आप विटामिन सी सीरम जब यूज़ करते हैं तो नेक्स्ट दिन एस पी एफ बहुत इंपॉर्टेंट है। एस पी एफ क्या है? सन प्रोटेक्शन फैक्टर, मतलब सन में जो यूवी रेज होते हैं उससे आपको प्रोटेक्शन मिलता है। तो एस पी एफ जो हाईएस्ट एस पी एफ आप पॉसिबल हो वो आपको नेक्स्ट दिन आपके जो पूरा स्किन रूटीन है, जैसे वॉश, टोनर, विटामिन सी नहीं लगाने का सुबह, only in the night vitamin C, फिर मॉइस्चराइज़र और एस पी एफ। ये सुबह का आपका रूटीन बहुत इंपॉर्टेंट है। एस पी एफ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उससे जो छोटे छोटे लाइंस आते हैं सन के, you know UV rays की वजह से जो फेस पे जो स्किन पे इफेक्ट होता है उससे कम हो जाता है, तो it just protects your skin. तो वो नाउ uh, मैंने आपको तो पूरा बोल दिया है क्या क्या करना है आपको, रात को क्या करना है और सुबह क्या करना है। I think it will help you, क्योंकि हर एक स्किन सेम नहीं होती, जो मुझे सूट करता है शायद आपके स्किन को सूट ना करे। तो जब भी आप कोई भी प्रोडक्ट लाते हैं फेस के लिए तो पहले अपने रिस्ट के अंदर की तरफ या अपने नेक पे जहाँ पे दिखाई नहीं दे, वहाँ पे दो तीन दिन आप यूज़ करके देखिए कि कोई रिएक्शन नहीं आती। कभी कभी एलर्जीज होते हैं, कभी कभी योर बॉडी रिएक्ट्स डिफरेंटली, तो वो आप पहले टेस्ट करना, उसके बाद ही आप अपने फुल फेस को लगा लेना, क्योंकि पता लगा फेस पे लगा लिया और फिर what ever allergic reaction अगर आई तो फिर मतलब वो दिन तो आपका गया। सो do that. और जिनको मुहासे हैं या जिनको प्रॉब्लम्स हैं स्किन के, वो ज़रूर डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्टर से सलाह लें कि क्या करना चाहिए। ये मैं एक नॉर्मल स्किन के लिए बता रही हूँ जहाँ ट्रबल्स नहीं है स्किन को, और उनको एनहेंस करने के लिए जो चीज़ें लगती है वो मैं मैंने बताई है अभी। आ, तो प्लीज़ अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स हैं तो आप डॉक्टर से ज़रूर पूछिएगा। अब आते हैं फेस मास्क पे, जो मुझे बहुत पसंद है। मैं वंस इन अ वीक और ट्वाइस इन अ वीक ज़रूर लगाती हूँ और मेरे दो फेवरेट फेस मास्क हैं जो आज मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी और एक क्विक टिप देने वाली हूँ मैं आपको आज। फेस मास्क कौन सा वो मैं आपको बताती हूँ। तो जो पहला फेस मास्क है जो मेरा फेवरेट है, उसके लिए हमें ओट्स चाहिए, हनी और रोज़ वाटर या मिल्क, जो आपको पसंद है वो आप डाल सकते हो उसमें। तो एक टेबलस्पून पाउडर्ड ओट्स, एक टेबलस्पून हनी, अच्छे क्वालिटी का हनी लाइए। If you can get organic तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन ट्राई टू मेक श्योर कि आप जो भी प्रोडक्ट लें अच्छे क्वालिटी का हो। और एक टेबलस्पून रोज़ वाटर या एक टेबलस्पून मिल्क डाल सकते हैं आप। इसको मिक्स कीजिए, फेस पे लगाइए, पंद्रह मिनट रुकिए, पंद्रह से बीस मिनट बस हो जाते हैं, और फिर वार्म वाटर से अपना फेस वॉश कर लीजिए। I think it's a very refreshing face mask और इसमें सब एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होते हैं हनी में और ओट्स में। जो सूजन वगैरह जो फेस पे होती है वो कम हो जाती है उससे। और मुझे ऐसे लगता है कि स्किन बहुत सॉफ्ट हो जाती है इससे। So this is one of my favourite face mask. अब दूसरा जो मास्क है वो ड्राई स्किन के लिए है। उसके लिए हमें क्या चाहिए, एक टीस्पून मिल्क, एक टेबलस्पून हनी, एक टीस्पून एलोवेरा जेल, दो छोटे छोटे बूंद एसेंशियल ऑयल्स। ये पूरा आप मिक्स कीजिए, फेस पे अप्लाई कीजिए, पंद्रह मिनट रुकिए और वार्म वाटर के साथ उसको धो दीजिए। Now this is very good for dry skin क्योंकि इसमें सब जो इंग्रेडिएंट्स है, हनी, मिल्क, एसेंशियल ऑयल, ये सब आपके फेस को मॉइस्चराइज करता है। ज़्यादातर ये जो मास्क है मैं विंटर में यूज़ करती हूँ क्योंकि विंटर में थोड़ी मेरी ड्राई हो जाती है स्किन और then when I do this it makes it glow. तो these are the two mask that I really like. और एक क्विक टिप मैं आपको देने वाली हूँ कि कभी अगर ऐसे लगा कि फेस थोड़ी ज़्यादा डल लग रहा है या you are not feeling so good और आज शाम को आपको कहीं जाना है या you want to go to a nice party और you want to look very beautiful for some reason और आपकी स्किन कुछ डल ड्राई ऐसे लग रही है, तो क्विक चॉप करने का क्यूकम्बर को लाइक स्लाइसेस में, गोल गोल स्लाइसेस में उसको चॉप करने का, उसको थोड़ा सा मिल्क में उसको भिगो देने का, फ्रिज में रख दीजिए। After ten twenty minutes take it out, just apply to your whole face, just keep it on your face, on your eyes, या वो पूरा ऐसे गोल गोल अरेंज करके जस्ट टेन फिफ्टीन मिनट्स रुकिए, उसके बाद take it off and just wash your face with cold water. Your skin will just look like you know woken up. ऐसा लगेगा अभी आप उठ के एकदम फ्रेश कहीं जा रहे हैं। उसके ऊपर फिर आप मेकअप वेकअप करके आप जा सकते हैं, लेकिन this really helps your skin to revive quickly. तो ये सब मेरी tips हैं आपके लिए। I really really hope that they help you a lot. जितने भी, चाहे वो फेस मास्क हो या जो रूटीन है स्किन के लिए, I hope it helps you. So if you like my videos, please like, share and subscribe, and press the bell icon if you want updates of all my new videos that come out, and I'll keep making them one after the other. So let me know how you like them, and love you all. Bye.